नमस्कार, मैं Dr.Hemant sharma आज आपको बताने जा रहा हूं टोटल parenteral nutrition, जिसको हम बोलते हैं टीपीएन। ये क्या है? जैसे जो आईवी फ्लूइड चलता है, कुछ लोग बोलते हैं ये खाना नहीं है, ठीक है। जैसे कि कई बार मेरे को बताया किसी डॉक्टर को, मैंने कहा, डॉक्टर ने मेरे से पूछा कि उनके हस्बैंड एडमिट है और कहा कि सुबह से भूखे हैं। मैंने कहा उनको न्यूट्रिशन चल रहा है आईवी रूट से, तो उन्होंने कहा कि मुझे सब पता है, ये न्यूट्रिशन नहीं होता है, ये तो ऐसे ही है। तो हम इस चीज़ को भी डिस्कस करते हैं। मैं हमेशा एक क्वेरी बताऊंगा कि कई बार गलती कहाँ होती है, हम टोटल parenteral nutrition को कैसे नहीं समझ पा रहे। तो मैं समझ जाता हूँ आपको इस वीडियो के माध्यम से। अगर आपका भी पेशेंट टोटल parenteral nutrition पे है, ठीक है, तो क्या है टोटल parenteral nutrition, कैसे दिया जाता है और क्यों दिया जाता है, तो इसको हम अच्छे से डिटेल में समझेंगे। वीडियो इंटरेस्टिंग होने वाला है, लास्ट तक बने रहें। देखिए, टोटल parenteral nutrition मतलब आईवी फ्लूइड देना, ठीक है। अब इसका टोटल parenteral nutrition का डेफिनेशन क्या है? There is delivery of nutrients और delivery of IV fluid, their elemental form of nutrients, delivery of IV fluid elemental form in IV route, intravenous route. Elemental form में हम डिलीवरी कर रहे हैं किसकी? आईवी फ्लूइड की। अब आईवी फ्लूइड में क्या-क्या हो सकता है? कार्बोहाइड्रेट्स हो सकते हैं, लिपिड्स हो सकता है, प्रोटीन्स हो सकते हैं। इसको हम डिटेल में समझते हैं। ये हो गया। अब मोस्ट कॉमन आईवी रूट क्या है? Central venous route. Most common जो रूट ऑफ चॉइस है, जो मोस्ट कॉमन रूट है, वो है सेंट्रल वेनस रूट। अब सेंट्रल वेनस रूट में भी दो तरीके होते हैं। जैसे एक ट्रॉमा का पेशेंट है, ट्रॉमा मतलब कोई एक्सीडेंट हुआ, छत से गिर गया, कोई इंजरी हुई, तो उसके लिए जो मोस्ट कॉमन रूट रहेगा सेंट्रल वेनस में वो आपका रहेगा internal jugular vein. Trauma patient तुरंत लगाया, फ्लूइड रनिंग में दिया, क्योंकि हमें बहुत फास्ट फ्लूइड देना है। ये हो गया। अब जनरली कोई आईसीयू पेशेंट है, लॉन्ग टर्म इल है, बीमार है, तो उसमें हम क्या रूट देंगे? सेंट्रल वेनस ही है, पर उसका रूट होगा इंफ्रा क्लेविकुलर, क्लेविकल से नीचे, क्लेविकल से नीचे सब क्लेवियन वेन में, क्योंकि अगर जुगुलर का लगाएंगे तो वो ऐसे लटकेगा, बहुत प्रॉब्लम होगा गर्दन टेढ़ा मेढ़ा करने में, यहां लगाएंगे इंफ्रा क्लेविकुलर सब क्लेवियन वेन में। ये हो गया। अब समझते हैं टोटल parenteral nutrition ये कितने तरीके का होता है। जो हम बोल रहे हैं कि आईवी न्यूट्रिशन है या सेंट्रल वेनस न्यूट्रिशन है, कितने तरीका है? एक होता है टीपीएन, एक होता है पीपीएन। टीपीएन मतलब टोटल parenteral nutrition, पीपीएन मतलब पेरिफेरल parenteral nutrition.
इन दोनों में टोटल parenteral nutrition और पीपीएन में डिफरेंस क्या है? इसका टोटल parenteral nutrition का ऑस्मोलारिटी 900 ml milli osmole per litre से ज्यादा होता है टोटल पेरेंटल का ऑस्मोलारिटी, और पेरिफेरल parenteral nutrition का osmolarity less than 650 milli osmole per litre पे होता है। ठीक है, तो ये चीज रही है आपकी, तो मैं आपको समझाता हूं। ठीक है, अब उसके बाद और न्यूट्रिशन कितने टाइप का हो सकता है? ये जो intravenous nutrition है ये दो तरीके के आते हैं फ्लूइड, एक होता है थ्री इज टू वन, एक होता है टू इज टू वन। दोनों को अच्छे से समझते हैं। Three is to one generally developing countries में यूज करते हैं और two is to one developed countries जैसे अमेरिका वगैरह में यूज करते हैं। तो डेवलपिंग कंट्री का जो न्यूट्रिशन है उसकी हम बात करते हैं, उसमें थ्री इज टू वन जैसे इंडिया में यूज हो रहा है उसमें क्या क्या होता है, जैसे कार्बोहाइड्रेट्स होगा, जो आईवी फ्लूइड दे रहे हैं उसमें कार्बोहाइड्रेट है सत्तर परसेंट तक, सेवेंटी परसेंट तक, उसमें लिपिड्स है ट्वेंटी परसेंट तक और आपका प्रोटीन है टेन परसेंट। जो डेवलप्ड कंट्रीज में है वो टू इज टू का रेशियो रहता है, टू इज टू वन का, three is to one, two is to one में सिर्फ कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन होता है, लिपिड्स नहीं होता। तो जो टू इज टू वन है उसमें कार्बोहाइड्रेट होता है आपका सत्तर से अस्सी परसेंट और आपका प्रोटीन होता है दस से बीस परसेंट। ठीक है, तो अमेरिका में जो डेवलप्ड कंट्री में टू इज टू वन वाला यूज हो रहा है वो ज्यादा बेटर है as compare to three is to one. अब बोलो ऐसा क्यों, समझते हैं इस बात को। देखिए जो आपका कार्बोहाइड्रेट्स वाला है, अब जो लिपिड है इसमें एक्स्ट्रा थ्री टू वन में लिपिड ज्यादा है, तो लिपिड का काम क्या होता है, जैसे फ्लूइड गया तो वो आपका विटामिन ए डी ई के इनको एब्जॉर्ब करवाता है। उसके अलावा लिपिड्स बॉडी में रिलीज करता है आर्किडोनिक एसिड और इकोसापेंटोनिक एसिड, तो इनसे क्या रिलीज होता है फिर leukotrienes, prostaglandin, thromboxane A two, जो कि आपका रिकवरी फास्ट करता है। पर फिर भी बोल रहे हैं कि टू इज टू वन ज्यादा बेटर है थ्री इज टू वन से। उसका रीजन ये है कि जब ये रिकवरी फास्ट कर रहा है, इन्फेक्शन कम कर रहा है, तो जो हॉस्पिटल स्टे है वो प्रोलॉन्ग कर रहा है। अब इंडिया में हर आदमी को इतना अच्छा न्यूट्रिशन नहीं होता तो लिपिड्स वाला यूज किया जाता है। पर अमेरिका जैसे डेवलप्ड कंट्रीज है, अच्छा न्यूट्रिशन मिलता है, हेल्दी डाइट लेते हैं, फ्रेश एयर लेते हैं, फ्रूट्स वेजिटेबल्स सब चलता है, पुअर्टी लेवल कम है वहाँ पे, डेवलप्ड कंट्री है तो अच्छा खाना पीना मिलता है, तो वो वेल नरिश्ड होते हैं पेशेंट। वेल नरिश्ड है तो इसलिए उनको लिपिड का जरूरत नहीं पड़ता है, सिर्फ कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन से काम चल जाता है। ठीक है, उसके अलावा एक चीज और इंपॉर्टेंट है, वो ये बताते हैं कि जो लिपिड्स वाले फ्लूइड है इनसे क्या होता है, हॉस्पिटल में रहने का टेंडेंसी भी बढ़ता है। तो अमेरिका में हर कोई पॉलिसी कवर है, प्राइवेट पॉलिसीज होती हैं, तो कंपनी भी चाहती है कि ऐसे फ्लूइड इंट्रोड्यूस हो जो जल्दी से जल्दी पेशेंट को फ्री करवा दे, घर भेज दे, ताकि कंपनी का खर्चा ना हो। एक तो ये भी। उसके अलावा ये तीन चीज हो गई आईवी फ्लूइड में, जैसे कार्बोहाइड्रेट, लिपिड और प्रोटीन। अब इसके अलावा भी तो चाहिए, अगर सिर्फ कार्बोहाइड्रेट देंगे तो हाइपरग्लाइसीमिया हो जाएगा, शुगर बढ़ जाएगा, हाइपरग्लाइसीमिया होगा, डीकेए हो सकता है, शॉक हो सकता है। तो इनमें स्टेराइल वाटर यूज करते हैं हर फ्लूइड में। Three two one, two is to one तो चलेगा, साथ में स्टेराइल वाटर, थोड़ा इंसुलिन का रेशो ऐड करते हैं, थोड़ा पीपीआई ताकि फ्लूइड को न्यूट्रलाइज करे। पीपीआई होता है प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स के कंटेंट होते हैं। उसके अलावा micro macro elements and vitamin contents, तो हर फ्लूइड में ये ऐड किया जाता है ताकि पेशेंट को हेल्दी रखा जाए। इसके बाद में जो वीडियो बनाऊंगा वो होगा complication of parenteral nutritions. Complications पे हम बात करेंगे अगले वीडियो में। पर मैं आपको बताता हूं, अगर सिंपल parenteral nutrition देते हैं तो कोलेस्टेसिस का खतरा होता है, इसलिए एंटरल न्यूट्रिशन भी ऐड करना चाहिए ताकि बाइल सिक्रीशन वगैरह हो। तो ये वीडियो अगर आपको समझ में आया, जैसे मैंने बताया parenteral nutrition क्या है, ये पूरा उसी के ऊपर है। पेरिफेरल हो गया, सेंट्रल हो गया, पेरिफेरल मतलब पेरिफेरी से देंगे। तो वीडियो अच्छा लगता है लाइक करें, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर ले। ये मैंने बताया न्यूट्रिशन क्या है, क्या आपकी बॉडी में काम करेगा। अगले वीडियो में बात करेंगे कॉम्प्लिकेशंस ऑफ parenteral nutrition और उनको हम कैसे बचाएं, how to prevent, वो और भी इंटरेस्टिंग होगा। वेट कीजिएगा, नेक्स्ट वीडियो इसके बाद वही आएगा। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अच्छा लगता है लाइक करना ना भूलें। और अगर आपका भी कोई मरीज parenteral nutrition पे है, आईवी फ्लूइड्स पे है और आपको उससे रिलेटेड क्वेरी है कि वो ठीक नहीं हो पा रहा है, तो कौन सा फ्लूइड उसको ठीक रहेगा, कैसे उसको मैनेज करेंगे, उसके लिए आप अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। WhatsApp number मेरा डिस्क्रिप्शन में। Thank you, धन्यवाद, गुड बाय, नमस्कार।